हेलो फ्रेंड्स, आज अपन देखेंगे कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन किस प्रकार से आता है, ठीक है, और किस प्रकार से क्वेश्चन आएगा और कैसे हम उसका आंसर एज्यूम करने वाले हैं, उसके बारे में आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन है, यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है, आपको दिख रहा होगा, draw a draw plan and elevation of dog leg stair of house of four metre height. ठीक है, इस क्वेश्चन में क्या डाटा दिया है बस आपके पास देखेंगे, सिर्फ हाइट दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? ओनली हाइट। और कोई डाटा दिया है क्या? Width of room, length of room, length width कुछ नहीं दिया गया है यहाँ पे। मतलब आपको सबका सब जो भी डाटा आने वाले हैं, जो भी हमको ज़रूरत पड़ने वाली है एक स्टेयर बनाने के लिए, सभी को हमको क्या करना पड़ेगा, एज्यूम करना पड़ेगा, है ना। तो इसलिए मैं आपको कल बता रहा था कि हम लोग जो प्रिंसिपल डिजाइनिंग ऑफ स्टेयर जो पढ़े थे, वो जो सब वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए। जैसे कि width of stair not less than one metre and एक एक फ्लाइट में बारह से ज़्यादा स्टेप नहीं आने चाहिए। बारह भले आ सकते हैं लेकिन बारह से ज़्यादा स्टेप नहीं आने चाहिए। लैंडिंग की विड्थ कितनी होनी चाहिए, वन पॉइंट टू मीटर, ठीक है, मतलब लैंडिंग की विड्थ आपका विड्थ ऑफ स्टेयर से ऑलवेज ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद हमने पढ़ा था कि जो हैंड रेल की जो हाइट होती है वो कितनी होती है, सेवन फिफ्टी टू एट फिफ्टी एम एम। फिर हमने पढ़ा कि रेसिडेंशियल बिल्डिंग में राइस की वैल्यू क्या होती है, राइस की वैल्यू वन सिक्सटी होती है एंड आपका ट्रेड की वैल्यू कितनी होती है, टू फिफ्टी होती है, ठीक है। ऐसा आपने बहुत सारा कल डाटा पढ़ा था, आप नहीं पढ़े हैं तो उस चीज़ को बिल्कुल देखिए। उसके बाद ये, ये क्लास अटेंड करना तो और अच्छे से आपको समझ आएगा, ठीक है, क्योंकि आज अपन इसको थोड़ा जल्दी करके देखते हैं कैसे अपन जल्दी बना सकते हैं ड्राइंग को। तो शुरू करते हैं यहाँ पे एक, जैसे कि यहाँ पे क्या बोला, आपको और चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को। यहाँ पे क्या बोला है, और मेन चीज़ यहाँ पे आपको पढ़ना ये है, एक तो आपको डाटा दे दिया फोर मीटर हाइट, और सेकंड चीज़ दिया है यहाँ पे किस टाइप का आपको स्टेयर बनाना है, है ना, किस टाइप का स्टेयर बनाना है आप लोगों को, डॉग लाइक स्टेयर बनाना है, ठीक है। तो डॉग लाइक लेग्ड स्टेयर क्या होता है, इसको जानने के लिए आपको इंट्रोडक्शन क्लास देखना पड़ेगा। इंट्रोडक्शन क्लास में मैंने बताया कि डॉग लेग स्टेयर क्या होता है, ओपन वेल स्टेयर क्या है और आपका स्ट्रेट स्टेयर क्या है। तो डॉग लेग स्टेयर आपके सभी के घरों में मैक्सिमम होता है dog leg stair. Dog leg stair को ऐसा समझना, जैसे कि ये सीढ़ियाँ हैं, ठीक है, फिर अपन क्या किए यहाँ पे लैंडिंग बनाएंगे, फिर अपन ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो डॉग लेग स्टेयर के दो हिस्से के बीच यहाँ पे जो गैप होता है, बीच में जो गैप होता है, ये गैप कम होता है, ठीक है। ये जो बीच में आपको गैप दिखने वाला है, ये गैप कम दिखेगा, क्लियर है। और लेकिन अगर यही, यही बात करूंगा मैं ओपन वेल स्टेयर में, तो ओपन वेल स्टेयर में यही गैप आपका बीच वाला ज़्यादा रहता है, ठीक है। बीच में जो गैप रहता है दो सीढ़ियों के बीच में, वो क्या रहता है यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा रहता है गैप, ऐसा करके, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक का। तो इसी को क्या बोलते हैं अपन, ओपन वाले स्टेयर है, यह वाला ओपन वाले स्टेयर है, और ये वाला कौन सा स्टेयर है आपका, डॉग लेग स्टेयर है। मैं आपको एक बार और दिखाता हूँ अच्छे तरीके से और क्लियरली समझ आ जाएगा ये चीज़। जैसे कि इसमें आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये जो बगल वाला दिख रहा है आप लोगों को, पहला जो पहला डायग्राम दिख रहा है फिगर फोर्टीन पॉइंट सेवन, वो कौन सा स्टेयर आपका डॉग लेग स्टेयर है, और राइट साइड वाला आपका फोर्टीन पॉइंट एट ओपन वाले स्टेयर है। इसका प्लान देखना, सेक्शन में तो कोई कोई सेम है बिल्कुल, कोई भी चेंजेस नहीं है, लेकिन प्लान में इसका चेंजेस रहते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिख रहा है आप लोगों को, डॉग लेग स्टेयर में दो सीढ़ियों के बीच का जो स्पेस है यहाँ पे कम दिया गया है, लेकिन ओपन वाले स्टेयर में वहीं पे ये चीज़ ज़्यादा दिया गया है। आपको ध्यान बस यही देना है कि क्वेश्चन में कौन से प्रकार का सीढ़ी बनाने बोला है, वो स्ट्रेट स्टेयर बनाने बोला है कि डॉग लेग स्टेयर बनाने बोला है कि ओपन वाले स्टेयर बनाने बोला है। ये तीनों क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। तीनों को अपन करेंगे क्या करके। तो अभी हमारा जो क्वेश्चन है वो किसके लिए है आपका, डॉग लेग स्टेयर पे के लिए है। तो अपने को ध्यान ये देना है कि डॉग लेग स्टेयर में आपको सिर्फ रूम की हाइट दी गई है, ठीक है। अब बना के देखते हैं, कैलकुलेशन करके देखते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में सिर्फ हमको क्या दिया है, रूम की हाइट दिया गया। क्या दिया गया है, हाइट। तो अपन हाइट ऐसा लिख देंगे H E I G S T, height दे दिया है। कितना दे दिया है आपको, फोर मीटर हाइट दे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद बस आपको बोल दिया है कि डॉग लेग स्टेयर बनाना है। कौन सा लेग, डॉग लेग स्टेयर बनाना है, ठीक है। ये इस स्टेयर का आपको ड्राइंग बनाना है, ठीक है। इतना आपको बस यही बस डायमेंशन, आपको यही बस आपको डाटा पता है। हाइट चार मीटर है और डॉग लेग स्टेयर है। अब आपको एज्यूम करने वाला पूरा पार्ट आता है, क्या करना है अपने को, एज्यूम करना है पूरा, ठीक है। पूरा क्या क्या एज्यूम करना है देखेंगे अपन यहाँ पे, एज्यूम क्या क्या करना है। जैसे कि डॉग लेग स्टेयर हो गया, इसके बाद हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, रूम की हाइट कितनी है, हाइट आपका दे दिया गया है कितना, फोर मीटर है। इसके बाद अपन क्या करेंगे, स्लैब थिकनेस, ठीक है, क्या लिखेंगे, slab thickness, slab T H I C K thickness, slab thickness कितना लेते हैं अपन, 150 फिफ्टी एम एम जनरली, ठीक है। तो टोटल हाइट कितना हो जाएगा आपके पास, total height, total total H E I G S T, total height कितना हो जाएगा आपके पास, four thousand plus one fifty is equal to four one, ऐसा आपको पूरा लिखना है, four one five zero M M, ठीक है। चार चार मीटर था तो मैं इसको क्या कर लिया हूँ, चार हज़ार एम एम ले लिया हूँ। तो टोटल हाइट आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे, फोर वन फाइव जीरो मीटर है, ठीक है। फोर मतलब फोर पॉइंट वन फाइव मीटर, मतलब आपको कितना राइज दोगे कि आप 4.15 मीटर तक आप पहुंच पाएंगे, ठीक है। टोटल बिल्डिंग कितनी है, कि, टोटल बिल्डिंग की हाइट कितनी है, 4.115 मीटर या चार हज़ार एक चार हज़ार इकचालीस सौ पचास एम एम बोल सकते हैं, ठीक है। तो हमको कितना राइज देना पड़ेगा कि अपन उस हाइट तक पहुँच पाएंगे, इस चीज़ को देखते हैं अभी। यहाँ तक क्लियर हो गया आप लोग को। इसके बाद एज्यूम अपन क्या करने वाले हैं, रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए, ठीक है। रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए अपन क्या करेंगे, यहाँ पे राइस फॉल को अपन क्या करेंगे, एज्यूम करेंगे। जैसे कि रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए राइस की वैल्यू कितनी होती है, 160 mm होता है, ठीक है। और वहीं पे आपकी किसकी फॉल ट्रेड की value T R E A D, tread की वैल्यू कितनी होती है आपकी, 250 mm होती है, ठीक है। तो अपन ये डाटा एज्यूम करेंगे, इसी डाटा को लेते हुए आगे चलते हैं, है ना। तो 160 mm है और आपका 250 mm है और हमारे पास टोटल हाइट कितना है, 4 मीटर है। हमको पहुंचना कितने तक हाइट तक है, कितना राइज देंगे, कितना स्टेप देंगे तो अपन कहाँ तक पहुँच पाएंगे, आपका 4.15 मीटर तक। जैसे कि कल वाले क्वेश्चन पे क्या हुआ था, जो पिछला इसके पहले जो क्लास हुई थी उसमें हम लोग को विड्थ ऑफ रूम पता था, इसलिए मैं पहले ट्रेड निकाला। लेकिन यहाँ पे क्या अच्छा पता है आप लोग को, विड्थ ऑफ रूम पता नहीं है, है ना। मतलब आप कितना भी यहाँ पे विड्थ ऑफ रोप ले सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या पता है यहाँ पे राइस, हम लोग को टोटल हाइट पता है, ठीक है। तो टोटल हाइट पे अपन सबसे पहले राइस की वैल्यू निकालेंगे, फिर ट्रेड की वैल्यू निकालेंगे। कल हमने उल्टा किया था, पहले अपने कल क्या किया था, ट्रेड की वैल्यू निकाली थी, उसके बाद आपका राइस की वैल्यू निकाली थी। लेकिन आज अपन क्या करेंगे, राइस की वैल्यू पहले निकालेंगे फिर ट्रेड की वैल्यू निकालेंगे। तो अपन देखते हैं, देखो यहाँ पे इस चीज़ को समझना, चार मीटर हाइट है, ठीक है, मतलब four point one five metre height है, four point one five metre height है, ठीक है। हमको देना कितना एम एम का राइस है, 160 एम एम का राइस देना है। तो कितना मैं राइस दूं कि one one four point one five metre तक मैं पहुंच जाऊं, ठीक है। तो कैसे करेंगे कैलकुलेट, इसको करना ऐसे है, सिंपल सा तरीका है। 160 इंटू अगर आप बीस करोगे, ठीक है, अगर आप 20 राइस दोगे तो कितना वैल्यू आ जाएगा, देखो यहाँ पे 160 इंटू बीस करके देखते हैं, 160 इंटू बीस करके अगर अपन देखेंगे तो 3200 आता है एम एम, ठीक है। मतलब क्या आप अगर 20 राइस दोगे तो आप 4.15 मीटर तक पहुंच जाएंगे क्या? नहीं, हमको राइस की वैल्यू फिर से यहाँ पे फर्दर इंक्रीज करना पड़ेगा। कितना इंक्रीज करेंगे, जैसे कि ये वैल्यू गलत हो गया हमारा, तो अपन और क्या करेंगे, 160 इंटू ट्वेंटी सिक्स करके देखो, 160 इंटू ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, 160 इंटू ट्वेंटी सिक्स, देखो करेक्ट कितना आता है, 4160 आता है, ठीक है, 4160 एम एम। मतलब अगर मैं इस, अभी मैं क्या करने वाला हूँ, अगर मैं 26 राइस दूंगा, ठीक है, हमारे जो स्टेयर केस में अगर मैं 26 राइस दूंगा तो मैं 4.16 मीटर तक पहुंच पाऊंगा। मतलब ये आपका करेक्ट वैल्यू 26। तो अपन कितना देने वाले हैं पहले, टोटल राइस कितना देंगे अपन, 26 देंगे, ठीक है। और 25 करके देख लेते हैं, 160 into twenty five, one sixty into twenty five, four thousand metre होता है, फोर थाउजेंड एम एम होता है। तो अपन क्या करेंगे, इसी को इसी को कंसिडर करेंगे कितना, 26 राइस। तो टोटल राइस की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे, टोटल राइस, टोटल राइस की वैल्यू कितनी हो गई है 26, एंड then trade की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आपको पता है कल फॉर्मूला में कैसे निकालते थे अपन ट्रेड की वैल्यू, राइस माइनस वन। तो राइस कितना है 26 है, माइनस वन करोगे तो 25 आ जाएगा, ठीक है। तो टोटल आपके पास ट्रेड कितना हो गया, टोटल ट्रेड कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका 25, ठीक है। मतलब टोटल ट्रेड कितना है 25 है। हम लोग को ये पता है टोटल ट्रेड मतलब, ट्रेड मतलब क्या होता है आपका स्टेप, जहाँ पे आप लोग पैर रखते हो ना वही कितना देना है अपने को, 25 स्टेप देना है अपने को, ठीक है। तो अपन क्या करने वाले हैं यहाँ पे, आपको पता ही है कि एक फ्लाइट में 12 से अधिक स्टेप नहीं आ सकते या 12 से अधिक ट्रेड नहीं आ सकते। तो इसको अपने को दो फ्लाइट में कवर करना पड़ेगा। कैसे कवर करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कवर करेंगे। अगर आप एक फ्लाइट दोगे फिर लैंडिंग फिर दूसरा फ्लाइट दोगे, तो पहले फ्लाइट में कितना देना, बारह स्टेप देंगे, फिर एक ये हो जाएगा और बारह ये हो जाएगा, तो कितना हो गया बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस, मतलब टोटल यहाँ पे आपका पच्चीस स्टेप आ जाएगा, पच्चीस ट्रेड आ जाएगा। और ऐसे अपन यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा आपको कैलकुलेशन करना है, ठीक है, क्योंकि मोर देन बारह नहीं दे सकते, लेकिन बारह तो दे सकते हैं ना, तो बारह स्टेप अपन यहाँ पे दे देंगे और आपका यहाँ पे हो जाएगा सही तरीके से, ठीक है। सेक्शन जब बनाएंगे तो, तो अभी अपने को समझना ये है कि एक फ्लाइट में कितने ट्रेड आने वाले हैं बारह ट्रेड आने वाले हैं, ठीक है। एक फ्लाइट में कितने ट्रेड आएंगे, बारह ट्रेड आएंगे, ठीक है। तो आप इसको प्लान बनाते हैं, इसका प्लान अगर बनाओ तो कैसे बनाओगे प्लान। प्लान के लिए देखो इस चीज़ को समझना, एक और चीज़ समझाता हूँ मैं आप लोग को। पहले बारह, एक फ्लाइट में बारह कितने हैं, बारह ट्रेड हैं, ठीक है। तो बारह ट्रेड को अगर अपन 250 mm से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी पूरी वैल्यू आ जाएगी, है ना, ये वाली वैल्यू आ जाएगी। फिर ये जो अपना लेंथ आपका विड्थ ऑफ लैंडिंग है वो अपन कितना लेने वाले हैं, 1.2 मीटर लेंगे, ठीक है, 1.2 मीटर लेंगे। फिर ये टोटल अगर आ जाएगा तो अगर अपन इसको जो इसका जो विड्थ है, विड्थ तो दिया नहीं है तो विड्थ अपन कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं। यहाँ पे भी अपन कितना दे देंगे ओपनिंग में 1.2 मीटर का गैप छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो मैं वही चीज़ आपको करके दिखाता हूँ, इस चीज़ को करके देखते हैं। जैसे कि मैं क्या बता रहा था आप लोग को, बारह ट्रेड है एक फ्लाइट में, बारह ट्रेड है और अपने को कितने एम एम का आपको ट्रेड देना है, 250 mm का, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, तो बारह इंटू दो सौ पचास, बारह इंटू दो सौ पचास, तीन हज़ार, ठीक है, थ्री थाउजेंड मतलब तीन मीटर हो गया है। और इसमें मैं क्या करूँगा, वन पॉइंट टू मीटर का लैंडिंग दूंगा, ठीक है। क्या करेंगे अपन, वन पॉइंट टू मीटर का लैंडिंग देंगे, मतलब बारह सौ एम एम का अपन क्या करेंगे, लैंडिंग देंगे। तो कितना हो जाएगा ये, बारह सौ ज़ीरो ज़ीरो टू फोर, बयालीस सौ हो गया, ठीक है, ठीक है, बयालीस सौ हो गया है। और विड्थ तो नहीं दिया है, विड्थ हाइट बस दिया है, तो अपन विड्थ कितना भी ले लेंगे कोई दिक्कत नहीं है। तो टोटल यहाँ पे फोर्टी टू हंड्रेड हो गया है और आगे अपन और देखते हैं फोर्टी टू हंड्रेड और अपन बारह सौ आगे दे देंगे, वन पॉइंट टू मीटर भी आगे दे देंगे। तो टोटल विड्थ और रूम कितना हो जाएगा आपका, ठीक है, बारह सौ एम एम आपका लैंडिंग हो गया और बारह सौ एम एम फ्रंट साइड में दे देंगे। ये वाला पोर्शन पे फ्रंट साइड में इसको बात कर रहा हूँ, ये वाले पोर्शन की बात कर रहा हूँ। फ्रंट साइड भी अपन वन पॉइंट टू मीटर देंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे टोटल फाइव पॉइंट टू मीटर का आपका विड्थ ऑफ रूम बनेगा, ठीक है। टोटल यहाँ पे कितना बनेगा, five point two metre, five point two metre width of room बना देंगे अपन, ठीक है, विड्थ ऑफ रूम। तो बनाने बनाते हैं विड्थ ऑफ रूम कैसे बनाएंगे देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले 5.2 मीटर का यहाँ पे क्या करेंगे, लाइन खींचेंगे 5.2 मीटर ऐसा, क्लियर है, 5.2 मीटर लाइन खींच लिए। उसके बाद ऊपर जाएंगे कितना, 2.2 मीटर है ना, क्योंकि 1.2 मीटर मेरा क्या है, विड्थ ऑफ स्टेयर है कितना, जैसे कि ये कितना लेने हैं अपन, इसको कितना लेते हैं, 1.1 ले लो या वन पॉइंट, वन पॉइंट वन ले लेते हैं, ठीक है, 1.1 मीटर ये लेंगे और फिर यहाँ पे फर्दर 1.1 मीटर लेंगे तो कितना हो जाएगा ये 2.2 मीटर हो जाएगा, ठीक है, 2.2 मीटर। इसको मिटा देते हैं, ठीक है। और आपका विड्थ ऑफ रूम कितना है, 5.2 मीटर, ठीक है। उसके बाद इसको क्लोज कर देते हैं।
और इसको ऐसा, ठीक है। जैसा मैं बना रहा हूँ वैसा आपको ड्राइंग बनाना है ना, आपके पेन को आपका ड्राइंग शीट बनाना है इसको सेम टू सेम, ठीक है। ये आपका टोटल रूम बन गया, साइज साइज ऑफ रूम बन गया कितना, 5.2 इंटू 2.2 मीटर। इसके बाद अपन क्या करेंगे, यहाँ पे स्टार्ट करने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताया था, याद होगा था आप लोग को, कि यहाँ से 1.2 मीटर लेना है अपने को डिस्टेंस, ठीक है, 1.2 मीटर लोगे। फिर यहाँ पे आप क्या करोगे, एक 1.1 मीटर का 1.1 मीटर का यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे, ठीक है, और इसको आप कवर कर देना है ऐसा करके। फिलहाल ऐसी हिडन लाइन से कवर कर देना, ठीक है, हिडन लाइन से कवर कर देंगे इसको। इसके बाद इसको मिटा दो। फिर अपने टोटल कितना यहाँ पे स्टेप बनाने हैं, बारह स्टेप बनाने हैं, मतलब बारह ट्रेड देना है। तो एक ये एक ट्रेड हो गया, करते हैं, एक ट्रेड हो गया है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, ऐसा आपको यहाँ पे देना है, ठीक है। कितना है यहाँ पे, one two three four five six seven eight nine ten, एक इलेवन यहाँ पे दे दो और एक ट्वेल्व यहाँ पे दे दो, तो बराबर हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया अपना ट्रेड की वैल्यू बन गई यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद सेम टू सेम ऊपर बनाएंगे, बारह बारह का लैंडिंग हमारा, बारह बारह का फ्लाइट है, तो ऊपर भी अपन ऐसे ही करेंगे बारह वाला काम, ठीक है। कलर चेंज कर देता हूँ मैं, ये फर्स्ट फ्लाइट हो गया, ये सेकंड फ्लाइट, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल कितने फ्लाइट हो गए, कितने लैंड, कितने स्टेप हो गए यहाँ पे, बारह स्टेप हो गए, ठीक है। गिन के बता दूँ सही है कि नहीं, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। और ये तेरहवा लैंडिंग है। फिर आपका फोर्टीन में क्या है, वो फिर फोर्टीन से अपन फिर ऊपर जाएंगे, ठीक है, चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, ठीक है। हमारे पास ट्रेड की संख्या कितनी थी, ट्रेड की संख्या आपके पास थी पच्चीस, और ये पच्चीस ट्रेड आपका कंप्लीट हो जाता है यहाँ पे पच्चीस, ठीक है। राइस की वैल्यू कितनी है, राइस छब्बीस है। राइस आप अभी अपन सेक्शन में देंगे, राइस वाला काम सेक्शन में करेंगे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे कंप्लीट अभी नहीं होता है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे वॉल थिकनेस बनाना है। क्या बनाना है यहाँ पे, वॉल थिकनेस बनाएंगे, <clears throat> है ना। वॉल थिकनेस थ्री हंड्रेड एम एम का वॉल थिकनेस दोगे यहाँ पे आप लोग, थ्री हंड्रेड एम एम का।
ठीक है, थ्री हंड्रेड एम का वॉल थिकनेस देंगे। फिर यहाँ पे अपन क्या बनाएंगे, विंडो के लिए ओपनिंग बनाएंगे, ऐसा करके विंडो के लिए ओपनिंग देंगे, ठीक है, विंडो के लिए ओपनिंग देंगे। फिर डोर के लिए आप यहाँ पे स्पेस छोड़ोगे, डोर के लिए क्या करोगे, यहाँ पे स्पेस छोड़ोगे ऐसा, डोर के लिए अपन यहाँ पे क्या कर देंगे, स्पेस छोड़ेंगे, ठीक है, डोर। और फिर आप यहाँ पे लिख सकते हो कि यहाँ पे अपन कितना छोड़े हैं, 1.2 मीटर का विड्थ छोड़े हैं, ठीक है, कहाँ पे, यहाँ पर 1.2 मीटर विड्थ का क्या है आपका लैंडिंग है, और यहाँ पे भी कितना स्पेस है आपका, 1.2 मीटर का स्पेस है, ठीक है। टोटल 5.2 मीटर विड्थ हो गया, 2.2 मीटर इधर हो गया। तो ऐसा आपका क्या बन जाएगा, ये प्लान बन जाएगा किसका, डॉग लेग स्टेयर। लेकिन अगर यही ओपन वाले स्टेयर होता तो क्या होता, ठीक है, मैं आपको यही बता रहा हूँ, ओपन वाले स्टेयर होता तो क्या होता, ये जो बीच का स्पेसिंग है, ठीक है, ये जो बीच वाला स्पेसिंग आपको दिख रहा है, ये स्पेसिंग थोड़ा थोड़ा ज़्यादा होता। अभी मैं चिपका दिया हूँ, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, स्पेसिंग थोड़ा ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पे दो लाइन बनाना पास पास में, जब बनाओगे तो ऐसा दो लाइन बनाना पास पास में, ये हो गया आपका डॉग लेग स्टेयर, ठीक है। ओपन वाले स्टेयर कैसे हो जाएगा, यहाँ बीच में बीच में स्पेसिंग ज़्यादा आ जाएगा, ठीक है, बीच में क्या आएगा आपका, स्पेसिंग ज़्यादा आ जाएगा। करके देखते हैं यहाँ पे ज़्यादा स्पेसिंग करके, ठीक है। ये ये इस ये किसका प्लान है आपका, ओपन वाले स्टेयर का प्लान है। किसका प्लान है ये, ओपन वाले स्टेयर का, ठीक है। ओपन वाले स्टेयर में बीच में स्पेसिंग ज़्यादा रहती है और डॉग लेग स्टेयर में बीच में स्पेसिंग बहुत ही कम होती है, ठीक है। तो ये बहुत ही कम वाला कौन सा है, ये अपन जो ये बनाए थे, ये आपका डॉग लेग स्टेयर का यहाँ पे प्लान बनता है, ठीक है। तो प्लान आप ऐसा बनाओगे सेम टू सेम आपका इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। इसके बाद अपन क्या करेंगे, सेक्शन पर आएंगे, ये आपका क्या बन गया, प्लान बन गया, यहाँ पर लिखना प्लान, ठीक है। इसके बाद अपन किस में आएंगे, सेक्शन में आएंगे। तो सेक्शन में हमने कैलकुलेट कर लिया है कि टोटल नंबर ऑफ राइस कितने वाले हैं आपके पास, 26 राइस आने वाले हैं, ठीक है। कितने राइस आने वाले हैं, 26 राइस, 20 राइस, 26 राइस दोगे तभी आप 4.15 मीटर तक पहुंच पाओगे। अदरवाइज अगर आप वन सिक्स, अगर आप 26 एम एम से कम दोगे, 20 22 दोगे तो आप 4.15 मीटर तक हाइट तक नहीं पहुँच पाओगे, ठीक है। इसलिए अपने कितना राइस देना है यहाँ पे, 26 देना है, ठीक है। आप उसकी वैल्यू 160 की वैल्यू बढ़ा भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक रेसिडेंशियल बिल्डिंग में जो राइस देते हैं वो कितने देते हैं, 160, ठीक है, क्योंकि अपन प्रिंसिपल ऑफ बिल्डिंग प्लानिंग यही चीज़ पढ़े हैं। लेकिन अगर मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं होता तो मैं क्या कर सक क्या कर सकता था, जो राइस की वैल्यू थी उसको अपन क्या कर सकते थे, इंक्रीज़ कर सकते थे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जगह कम है तो आप इंक्रीज़ कर सकते हो, है ना, जगह कम है तो आप इंक्रीज़ कर सकते हो, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, यहाँ पे सेक्शन बनाएंगे, ठीक है। तो सेक्शन बनाने के लिए सबसे पहले मैं आपको कल क्या बताया था आप लोगों को, आप लोगों को मैं ये बताया था कि सबसे पहले आप क्या करोगे, 5.2 मीटर का यहाँ पे ऐसा वॉल बना लेंगे एक यहाँ पे, जिसके बीच की दूरी कितनी रहेगी आपकी, 5.2 मीटर रहेगी। कितनी रहेगी ये वाली दूरी, 5.2 मीटर, ठीक है। इसके बाद आपको करना क्या है, 5.2 मीटर दे दोगे, उसके बाद आपको करना है नीचे का सेक्शन बनाओगे, क्या बनाओगे, नीचे का सेक्शन वाला पॉइंट आएगा।
ठीक है। नीचे अपन क्या बनाते थे, सेक्शन बनाते थे कि सैंड है, फिर आपका 150 एम एम थिक कंक्रीट है, फिर आपका कंक्रीट है, ऐसा करके आप, आप क्या करोगे यहाँ पे सेक्शन बनाओगे, पूरा वैल्यू सेक्शन, ठीक है। इसके बाद अपन कहाँ आएंगे, अपन सीधा यहाँ पे सेक्शन बनाने आ जाएंगे। इसका स्टेयर केस का सेक्शन बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, आपको यहाँ पे तक दूरी कितनी लेनी है, 1.2 मीटर दूरी लेनी है। इसके बाद अपन क्या करेंगे, ऊपर जाएंगे कितना 160 एम एम, फिर आपका कितना वन टू फिफ्टी एम एम, फिर 160 250 160 250 160 250, ऐसा कर करके आपको कितना बनाना है राइज। यहाँ पे यहाँ पे टोटल स्टेप कितने आ जाएंगे, यहाँ पे 12 स्टेप आएंगे, ठीक है। अभी कितने हो गए गिनते हैं और ऊपर चले जाते हैं ऐसा ऐसा करके। अभी कितना तक हो गया है गिन लेते हैं, गिनेंगे तो और अच्छा हो जाएगा, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7 8, और दे दो, 9 हो गया, 10 11 12, ठीक है, ये 12 तक हो गया है। 9 10 8 9 10 11, और एक और आएगा स्टेप, ठीक है। फिर ऊपर लैंडिंग आएगा ये वाला पोर्शन पे, तो ये वाला पोर्शन हो गया आपका 12, ये 12, ठीक है। फिर ये पोर्शन क्या है आपका लैंडिंग वाला पोर्शन है, ठीक है, लैंडिंग का पोर्शन है। फिर अपन क्या करेंगे, यहाँ से फिर ऊपर जाएंगे कितना, फिर 12 स्टेप ऊपर जाएंगे अपन ऐसा करके, ठीक है। यहाँ से फिर करते हैं इसको, एक मिनट, पिंक ले लेते हैं। फिर एक, मतलब ये कितना ले रहे हैं, 160 एम एम राइस ले रहे हैं एंड 250 एम एम ट्रेड के वाले ले रहे हैं। जो आपको विड्थ दिख रही है वो कितनी लेनी है अपने को, 250 एम एम लेना है। फिर आपको जो राइस लेना है वो कितना लेना है आपको, 160 एम एम, जैसे कि हमने अभी यहाँ पे पढ़ा था, ठीक है। ऐसा ऐसा करके आपको पूरा स्टेप बनाना है लाइन से, ठीक है। मैं बेकार बना रहा हूँ, आप अच्छा बनाओगे जब पेंसिल कॉपी में बनाओगे तो, ठीक है। ऐसा ऐसा करके स्ट्रेट रहेगा, है ना। जब आप वो यूज़ करोगे ना, एम डी यूज़ करोगे, मिनट आफ्टर यूज़ करोगे, तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनेगा यहाँ पे, ठीक है। ऐसा क्लियर है। जब ये बन जाएगा तो अपन क्या करना है, यहाँ पे आपको जितना 160 एम एम अगर आपका जो थिकनेस ऑफ 160 एम एम की आपका नहीं, हाँ 160 एम एम आपका राइज है, तो 160 एम एम उसका आपका थिकनेस भी लेना है। 160 एम एम थिकनेस कैसे लेंगे, जैसे कि अगर आपका यहाँ तक कंप्लीट बन जाता है, सपोज यहाँ तक कंप्लीट बन गया, उसके बाद अपन क्या करते थे, याद होगा आपको, तो अपन क्या करते थे, ये वॉल को बढ़ा देते हैं ऊपर, ठीक है, और ये भी वॉल बढ़ा दो ऊपर, ठीक है, और इसका यहाँ तक इंक्रीज़ कर दो। फिर यहाँ पे जो अपन स्लैब थिकनेस लेने वाले कितना लेंगे, वो अपन 160 एम लेंगे, कितना 160 एम लेंगे थिकनेस, ठीक है। उसके बाद वहाँ से अपन ऐसा स्ट्रेट लाइन खींचेंगे, ऐसा करके, सेक्शन वाली बारी आ रही है ऐसा करके, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या था, लैंडिंग का थिकनेस था, और यहाँ पे भी आपका 160 एम का थिकनेस रहेगा, ठीक है, ऐसा करके इतना कर लेंगे। ठीक है, ये आपका थिकनेस आ जाएगा। और ये वाले पोर्शन पर आपको क्या करना है, कंक्रीट का साइन दिखाना है। क्या दिखाना है, कंक्रीट का साइन दिखाते थे ना, याद है आप लोग को, ऐसा था करके, क्योंकि ये वाला सेक्शन अपन काटेंगे। ठीक है, सेक्शन लाइन पहले काट के दिखा देता हूँ आप लोग को। अपन सेक्शन लाइन तो ड्रॉ ही नहीं किए हैं, वो भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सेक्शन लाइन ड्रॉ कर लो पहले। ठीक है, इसमें सेक्शन लाइन ड्रॉ कर लेना प्लान में। क्या करेंगे, ऐसा एक दो डैश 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 डैश, फिर अपन क्या करेंगे, ऊपर की तरफ दिखाएंगे ऐसा सेक्शन लाइन। ठीक है, सेम टू सेम जैसा अपन पहले ड्रॉ कर रहे थे, कल जैसे बताया गया था, सेम टू सेम। देखो कल जैसा ही आपका प्लान बन रहा है, सेम टू सेम जैसा अपन कल डिस्कस किए थे। बस आपको करना ये है, यहाँ पे रूम का साइज चेंज हो गया, बस आपको हाइट ऑफ क्या दे दिया, यहाँ पे हाइट ऑफ रूम दे दिया है और कुछ नहीं दिया है, और डॉग लेग शेप बनाने बोला था, तो अपने को सारी वैल्यू यहाँ पे आपको एज्यूम करना पड़ेगा। ठीक है, इतना करने के बाद आपको क्या करना है, हाइट ऑफ रेलिंग देना है। कितना देना है आपको हाइट ऑफ रेलिंग, याद होगा आप लोग को, तो हाइट ऑफ रेलिंग कितना था, सेवन फिफ्टी एम एम हाइट ऊपर था, कितना सेवन फिफ्टी एम एम, यहाँ से अपन कितने जाएंगे, सात सौ पचास एम एम हाइट जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे भी आपका सात सौ पचास एम एम ऐसा करके, फिर इसको मिला देंगे ऐसा करके। ठीक है, ये आपका रेलिंग बन गया ये वाला पोर्शन पे। ठीक है, वैसे ही अपन क्या करेंगे, यहाँ पे आपका रेलिंग की वैल्यू है, यहाँ पे आपका रेलिंग दिया गया था ऐसा करके। ठीक है, इसको भी मिला दो ऐसा करके, यहाँ पे क्या हो गया, रेलिंग हो गया। और बीच बीच में अपन एक और पॉइंट देंगे सपोर्टर, रेलिंग को सपोर्ट करने के लिए, ऐसा था करके। ठीक है, कल जैसा ड्राइंग बना था सेम टू सेम बनेगा। मैं बस आपको क्वेश्चन कैसे लिखना है यहाँ पे वो बताया हूँ आज। ठीक है, ऐसा था करके रेलिंग को सपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो बस आपको बस यही करना है इसमें, क्लियर। बाकी सेक्शन भी बनेगा यहाँ पे, सेक्शन सही तरीके से। बाकी आपका और क्या बाकी है यहाँ पे, वॉल का देखो, ये भूलना मत कभी भी आप लोग, क्या भूल जाता कभी कभार कि वॉल का ये वाला पोर्शन। ठीक है, तो यहाँ पे तो ये डैश डैश नहीं है क्योंकि ये वाला पोर्शन कौन सा आपका डोर पोर्शन आपको याद होगा तो। ठीक है, हाइट ऑफ डोर कितना होता है, टू पॉइंट वन मीटर होता है, तो टू पॉइंट वन मीटर में इसको ऐसा करना, ये लिंटल बीम रहेगा आपका, यहाँ पे आपका सेक्शन लगेगा। ठीक है, ये क्या रहेगा आपका लिंटल बीम है।
लिंटल बीम डॉट डॉट ऐसा करेंगे, कंक्रीट का साइन रहेगा, है ना। ये हो गया लिंटल बीम वाला। और बाकी में आप क्या करेंगे, वॉल का सिंबल बनाएंगे, वॉल का सिंबल ऐसा ऐसा करके, ठीक है। और लास्ट में करना क्या है, यहाँ पे एक खिड़की देना है अपने को, क्या देना है यहाँ पे, विंडो, ठीक है। यहाँ पे विंडो का ओपनिंग देना है ऐसा करके, क्लियर है। चलिए, तो मैं भी आपको समझ आ गया होगा कैसे कैसे करना है, ठीक है। मेन हमारा काम आज ये था, ये कैलकुलेशन करना पूरा, ठीक है। हाइट कितना है, फोर मीटर था, डॉग लेग स्टेप बनाना था तो हमने एज्यूम किया। स्लैब थिकनेस 150 फिफ्टी एम होगा, ठीक है। स्लैब थिकनेस हमने एज्यूम कर लिया, तो फिर टोटल हाइट निकाल लिए फोर वन फाइव जीरो मीटर। और हमारा जो फिर अपन एज्यूम किए राइस एंड ट्रेड की value one sixty and two fifty for residential building. तो वन सिक्सटी एम एम अगर मेरा राइस की वैल्यू है तो फोर पॉइंट वन फाइव मीटर तक मेरे को जाने के लिए कितना राइस देना पड़ेगा, ट्वेंटी सिक्स राइस देना पड़ेगा, है ना। और अगर आपको राइस की वैल्यू मिल गई है तो आप ट्रेड की वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। ट्रेड की वैल्यू निकाल लेंगे अपन कितना, tread is equal to rise minus one, तो टोटल ट्रेड की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव आ गई। फिर अगर टोटल ट्रेड की वैल्यू ट्वेंटी फाइव है और ये बारह से अधिक है तो आपको दो फ्लाइट देना पड़ेगा, एक फ्लाइट में हम लोग बारह से अधिक नहीं दे पाएंगे, क्या स्टेप बारह से ज़्यादा स्टेप नहीं हो सकता। और यहाँ पे आपका कितना स्टेप है टोटल, ट्वेंटी फाइव स्टेप्स है। तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पे एक फ्लाइट में बारह स्टेप देंगे, दूसरे फ्लाइट में बारह स्टेप देंगे और एक एक आपका लैंडिंग आ जाएगा, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे 25 आपके स्टेप आ जाएंगे, क्लियर है। तो ऐसे ही अपन क्या किए, फिर विड्थ ऑफ लैंडिंग डिस्कस किए, यहाँ पे एज्यूम किए 1.2 मीटर। फिर आपका स्टेयर केस के जस्ट सामने भी थोड़ा स्पेस खाली रहता है, ठीक है, वो वो स्पेस अपन कितने दे दिए, 1.2 मीटर दे दिए, ठीक है। तो टोटल विड्थ ऑफ रूम कितना हो गया आपका, 5.2 मीटर विड्थ हो गया। तो जब ये सब वैल्यू आपको चल जाएगी पता, तब अपन क्या करेंगे, प्लान ड्रॉ करेंगे, ठीक है। जब प्लान ड्रॉ कर लोगे उसके बाद अपन क्या बनाएंगे, सेक्शन बनाएंगे, ठीक है। चलिए ठीक है, तो आपको मैं भी समझ आ गया होगा, अगर नहीं आएगा तो बताना, फिर इसको अपन डिस्कस कर लेंगे सही तरीके से। बस आपका सेक्शन ये वाले पोर्शन में दिखेगा, इस पोर्शन पे आपका सेक्शन नहीं दिखेगा। यहाँ पे आप, यहाँ पे आप लोग कोई भी, यहाँ पे आपको कोई भी कंक्रीट का साइन मत बनाना, ठीक है, गलत हो जाएगा, कंक्रीट साइन नहीं बनाएंगे यहाँ पे, ठीक है। जो कंक्रीट का साइन बनने वाला है सिर्फ आपका इस पोर्शन पे बनने वाला है, ठीक है। ट्रायंगल ट्रायंगल जो बनाने वाले हैं यहाँ पे डॉट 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 ऐसा कर करके वो सिर्फ यहाँ पे बनेगा, क्योंकि इसी सेक्शन को बस अपन काटे हैं, ठीक है। लैंडिंग भी कटा था अपना ऐसा करके, और ऊपर वाला पोर्शन नॉर्मली जैसा है वैसा ही रहेगा, सेम टू सेम, ठीक है, ये नहीं रहेगा, क्लियर है, ठीक। और तो कुछ है नहीं इसमें, बाकी बस और कोई डाटा यहाँ पे नहीं दिया था, बस draw plan and elevation of dog leg stair for a house of four metre height, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, फिर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में और क्वेश्चन बताऊंगा, क्वेश्चन का कैलकुलेशन कैसे करेंगे, बाकी आपको बनाना तो आ ही जाएगा प्रैक्टिस करोगे तो, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही करते हैं, थैंक यू.